Hello friend, this is Alpana Singh. तो चलिए फ्रेंड देखिए आज हम आप सभी लोगों के लिए यूपी ट्रिपल SSC पेट 2023 के लिए जो कि एग्जाम में बार बार पूछे हुए प्रश्न हैं फ्रेंड्स, तो आपके देखिए आज prectice set 4 हम लोग करेंगे टॉप 30 क्वेश्चंस के साथ। और जितने भी फ्रेंड्स देखिए GK GS static GK, ठीक है, इन सबसे संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं एग्जाम में, वही सब क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड देखिए जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग कर लीजिए। हमारा चैनल है at the rate learn with Alpana. तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से हम लोग अपने पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्नलिखित किस क्रम में भारत आए, यानी कि सबसे पहले भारत में कौन आया था, फिर उसके बाद तो देखिए तीन आपके दिए गए हैं, ठीक है, कौन कौन दिए गए हैं, टॉमस रो, फाहियान और वेन सॉन्ग। तो देखिए फ्रेंड्स भारत में तो सबसे पहले आपके फाहियान आए थे, ठीक है, आप लोग को पता होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन किसमें है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपके इसी में दिया गया है फाहियान, ठीक है। देखिए यह एक चीनी बौद्ध यात्री था, ठीक है, जो कि बुद्ध शासक चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। ओके फ्रेंड्स, और देखिए इसके बाद जो फाहियान के बाद आपके आए थे वो आपके ह्वेन सॉन्ग जी हैं, ठीक है। तो देखिए इसी में आपके दूसरा ऑप्शन में दिया गया है, सॉरी यहाँ पर ये नहीं होगा आपका, one minute one minute one minute friends, ठीक है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपका ये नहीं होगा, हम सॉरी गलत यहाँ पे लग गया। फाहियान देखिए यहाँ पर हैं, ठीक है, यहाँ पर हैं, ठीक है। और फाहियान के बाद कौन आया था आपके, ह्वेन सॉन्ग आए थे। तो ह्वेन सॉन्ग देखिए फ्रेंड्स इसमें तो तीसरे नंबर पर नहीं है बट इसमें है, ठीक है। इसके बाद देखिए ह्वेन सॉन्ग आए थे जो कि आपके जो ह्वेन सॉन्ग है ये भी आपके चीनी यात्री ह्वेन सॉन्ग नालंदा महा सॉरी महाविहार में पढ़ने के लिए एवं भारत के बौद्ध ग्रंथों को ले जाने के लिए 600 ईस्वी में स्थल मार्ग से भारत आया था, ठीक है। ये आपके स्थल मार्ग से भारत में प्रवेश किए थे, ठीक है। और इसने देखिए पुष्यभूति वंश के प्रतापी शासक राजा हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी। ओके फ्रेंड्स, और सबसे लास्ट में जो आए थे वो आपके हैं टॉमस रो, ठीक है। तो देखिए आपका थर्ड ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट होगा। तो देखिए फ्रेंड्स जो टॉमस रो है, ठीक है, ये आपके मुगल शासक जहांगीर के शासनकाल में 1616 ईस्वी में भारत आया था, ठीक है। यह इन सॉरी यह इंग्लैंड के राजा की आज्ञा लेकर भारत में व्यापार करने के उद्देश्य से भारत आया था, ठीक है। और इसने देखिए मुगल सम्राट से भारत में व्यापार करने की अनुमति प्राप्त की तथा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी, ठीक है। किसने, टॉमस रो ने। तो देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। सबसे पहले आपके फाहियान आए थे, उसके बाद वेन शोंग आए थे, उसके बाद आपके टॉमस रो आए थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है सिराज उद-दौला किस युद्ध में अंग्रेजों से प्रजा सॉरी पराजित हुआ था, ठीक है। यानी कि जो आपका सिराज उद-दौला था वो किस युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुआ था। पहला क्वेश्चन सॉरी पहला ऑप्शन है बक्सर, दूसरा है पलासी और तीसरा है वांडीवास, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका हो जाएगा प्लासी, ठीक है। देखिए जो सिराजुद्दौला था वो अंग्रेजों में प्लासी के युद्ध में पराजित हुआ था, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स।
देखिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन हड़प नीति का कट्टर समर्थक था? ठीक है, आपको बताना है कि कौन हड़प नीति का कट्टर समर्थक था। पहला ऑप्शन है आपका लॉर्ड वेलेजली, दूसरा है लॉर्ड डलहौजी, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड मिंटो और चौथा है लॉर्ड हेस्टिंग। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका हो जाएगा यहाँ पर लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, यही आपके हड़प नीति के कट्टर समर्थक था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय इतिहास में धन्वंतरी कौन थे? ठीक है, आपको बताना है कि भारतीय इतिहास में धन्वंतरी जो थे वो कौन थे। पहला ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य के प्रसिद्ध सेनापति, दूसरा ऑप्शन है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सभा को सुशोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक, तीसरा ऑप्शन है हर्ष के समय के एक प्रसिद्ध नाटककार और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो धन्वंतरी थे वो आपके क्या थे, तो वो आपके चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सब सॉरी सभा को सुशोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक थे। ठीक है, धन्वंतरी कौन थे, वो एक चिकित्सक थे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन है, मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका के लेखक थे। आपको बताना है कि इंडिका के लेखक कौन है। पहला ऑप्शन है मेगस्थनीज, दूसरा ऑप्शन है फाहियान, तीसरा है वेनसॉन्ग और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड जो इंडिका पुस्तक का आपके लिखे हैं वो आपके मेगस्थनीज ने लिखे हैं। ठीक है, ये मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका के लेखक मेगस्थनीज थे। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए जो मेगस्थनीज है ये यूनानी से सॉरी यूनानी शासक सेल्यूकस का राजदूत था। ठीक है, और यह चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में 403 से 299 ईसा पूर्व के मध्य रहा। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि साइमन कमी सॉरी साइमन कमीशन किस वर्ष भारत में प्रथम बार आया? तो देखिए फ्रेंड्स जो साइमन कमीशन था वो भारत में किस वर्ष आया था? पहला ऑप्शन है 1925, दूसरा 1926, 1919, 1928। तो देखिए जो साइमन कमीशन किस वर्ष भारत में प्रथम बार आया था तो वो आपके 1928 ईस्वी में आया था। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका 1928 ईस्वी। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में ऐतिहासिक पूर्ण स्वराज्य यानी कि पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया गया? पहला ऑप्शन है बंबई, दूसरा है लाहौर, तीसरा है कराची और चौथा है लखनऊ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन आपका बनता है वो आपका हो जाएगा लाहौर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मिलान सॉरी निम्न का मिलान करें। ठीक है, आपको मिलान करना है फ्रेंड्स, सही सुमेलित आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन सॉरी यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन को देख लेते हैं। पहला ऑप्शन में देखिए क्या है, इंडियन नेशनल आर्मी, दूसरा है गदर पार्टी, तीसरा है मित्र मेला और चौथा होम रूल लीग। ठीक है, आपको बताना है कौन किससे संबंधित है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर मिलान करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको तो ए ऑप्शन देखना है कि वो किससे संबंधित है, ठीक है? Indian National Party sorry army, ठीक है? इससे कौन संबंधित है? तो इससे देखिए फ्रेंड्स आपके सुभाष चंद्र बोस जी संबंधित है, ठीक है? ऑप्शन टू यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला आपका है गदर पार्टी, ठीक है? गदर पार्टी से देखिए कौन संबंधित है फ्रेंड्स, तो आपके जो गदर पार्टी से संबंधित है वो आपके हो जाएँगे लाला हरदयाल, ठीक है? यानी कि पहला ऑप्शन। और देखिए मित्र मेला, तीसरा आपका है मित्र मेला, तो ये देखिए आपके जो सही ऑप्शन होगा इसमें वो आपके वन मिनट, ठीक है, यहाँ से देखते हैं। जो मित्र मेला है फ्रेंड्स वो देखिए आपके वी डी सावरकर जी ही हैं, सही सही है, ठीक है। और जो होम रूल लीग है ये आपके एनी बेसेंट से संबंधित है, ठीक है। तो सबसे करेक्ट ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स, पहला का दो है, ठीक है, दो एक तीन चार, देखिए दो एक तीन चार ऑप्शन नंबर टू में है, तो यहाँ पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर टू। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन से जुड़ने का विरोध किया, ठीक है। आपको बताना है फ्रेंड्स कि महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन से जुड़ने का विरोध किसने किया था। पहला ऑप्शन है खान अब्दुल गफ्फार खान, दूसरा ऑप्शन है फजलुल हक, तीसरा है मोहम्मद अली जिन्ना और चौथा ऑप्शन है अबुल कलाम आजाद। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट आपका ऑप्शन हो जाएगा वो आपका हो जाएगा मोहम्मद जिन, सॉरी मोहम्मद अली जिन्ना, ठीक है। इन्होंने ही महात्मा गांधी के खिलाफ आंदोलन से जुड़ने का विरोध किया था। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सा क्रांतिकारी संगठन काकोरी षड्यंत्र केस में शामिल था, ठीक है। आपको बताना है कि कौन सा क्रांतिकारी संगठन है जो कि काकोरी षड्यंत्र केस में शामिल था, ठीक है। तो चलिए देखिए यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है गदर पार्टी, दूसरा है अनुशीलन समिति, तीसरा है अभिनव भारत ग्रुप और चौथा है हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन आपका बनता है वो आपका हो जाएगा हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, ठीक है, यानी कि एच आर ए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है, ठीक है, गोदावरी, कृष्णा, गंगा, कावेरी। तो आपको बताना है फ्रेंड्स कि नागार्जुन सागर जो है वो बांध, ठीक है, वो किस नदी पर आपका बना है। तो देखिए वो आपके कृष्णा नदी पर बना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए हमारा यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि माउंट एवरेस्ट पर प्रथम बार चढ़ाई किस, किस वर्ष की गई, ठीक है, यानी कि माउंट एवरेस्ट पर जो प्रथम बार चढ़ाई की गई थी वो किस वर्ष की गई थी। पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यावन, दूसरा है उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ अट्ठावन। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि माउंट एवरेस्ट पर प्रथम बार चढ़ाई किस वर्ष की गई थी, तो वो आपके उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की गई थी, ठीक है, यानी कि उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, भरतपुर में स्थित पक्षी अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान का नाम है। आपको बताना है फ्रेंड्स कि भरतपुर भरतपुर में कौन सा पक्षी अभ्यारण्य स्थित है, यानी कि जो उद्यान है उसका क्या नाम है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर भैंस रोडगढ़ अभ्यारण्य, दूसरा ऑप्शन है दर्रा अभ्यारण्य, तीसरा है केवला देव घाना राष्ट्रीय उद्यान और चौथा है आपका घाट प्रभा अभ्यारण्य। तो देखिए फ्रेंड, जो आपके भरतपुर में स्थित पक्षी अभ्यारण्य है, यानी कि जो राष्ट्रीय उद्यान का नाम है वो आपका है केवला देव घाना राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क का स्रोत है, ठीक है। जो भिलाई इस्पात संयंत्र है उसके लौह अयस्क का स्रोत है। पहला ऑप्शन है दिल्ली राजहरा, दूसरा ऑप्शन है कोरबा, तीसरा ऑप्शन है उमरिया और चौथा है राज नंद सॉरी राजनांदगांव, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका क्या होगा कि भिलाई इस्पात संयंत्र के लौह अयस्क के जो स्रोत हैं वो आपके हैं दिल्ली राजहरा, ठीक है। यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए अगला क्वेश्चन है, दिए गए दर्रों और उनके स्थानों को सॉरी स्थानों का कौन सा जोड़ सही नहीं है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे नॉट वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान से देख अपना क्वेश्चन दीजिएगा। पहला ऑप्शन है आपका जोजिला और बुर्जिल, ठीक है, कहाँ पर है आपका जम्मू कश्मीर दिया गया है, ठीक है। दूसरा दिया गया है बार सॉरी बारा लापचा ला और शिपकीला जो कि उत्तर प्रदेश में दिया गया है, ठीक है। और तीसरा दिया है थागाला नीति पास और लिपू लेख, यहाँ क्या यहाँ पे दिया गया है, ये आपके हिमाचल प्रदेश में। और चौथा दिया है नाथुला और जेलेपला जो कि सिक्किम में दिया गया है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है कौन सा जोड़ सही नहीं है, ठीक है। आपको बताना है कौन सा जोड़ा जो है वो सही नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स आपका जो सही नहीं है वो आपका यहाँ पर कौन सा हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले तो जो जिला जो यहाँ पर जो पहला है जो जिला और बुर्जिल जो कि जम्मू कश्मीर में, ये तो बिल्कुल सही है फ्रेंड, ठीक है। और जो देखिए यहाँ पर दिया है बारह लापचा ला सिपकीला, ठीक है, ये आपका उत्तर प्रदेश में नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है, ये आपके उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है बल्कि ये आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। तो ये तो आपका गलत हो गया। और तीसरा ऑप्शन है थागाला नीति पास और लिपुलेख जो कि आपके हिमाचल प्रदेश में फ्रेंड्स दिया है, लेकिन ये आपके कहाँ है, ये आपके उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। तो ये दोनों गलत हो गया। और चौथा दिया गया है नाथुला और जेलेपला जो कि सिक्किम में है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर जो गलत है फ्रेंड्स वो आपका दूसरा और तीसरा है। तो देखिए सेकेंड ऑप्शन में दूसरा और तीसरा ऑप्शन दिया गया है, तो यही आपका सही होगा क्योंकि यहाँ पर आपसे गलत पूछा है, ठीक है। तो यही दोनों गलत है तो यही दोनों सही होंगे क्योंकि हमसे पूछा ही गलत है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, किसके बढ़ने के फलस्वरूप निजी निवेश में वृद्धि की अधिक संभावना होगी? ठीक है, यानी कि किसके बढ़ने के फलस्वरूप जो निजी निवेश है उसमें वृद्धि की अधिक संभावना होगी। पहला ऑप्शन है ब्याज दर, दूसरा ऑप्शन है शेयरों की कीमत, तीसरा है नई पूंजी पर अनुमति प्राप्त, और चौथा ऑप्शन है आपका व्यक्तिगत कर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका होगा नई पूंजी पर अनुपत सॉरी अनुमानित प्राप्ति। ठीक है, यहाँ पर सबसे सही ऑप्शन जो होगा करेक्ट वो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाली संस्था है, यानी कि जो भारत का राष्ट्रीय आय के आकलन करने की संस्था है वो कौन सी है? पहला ऑप्शन है आरबीआई, दूसरा ऑप्शन है नीति आयोग, तीसरा है वित्त मंत्रालय और चौथा है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका यहाँ पर क्या होगा, वो आपका हो जाएगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन जो है फ्रेंड्स वो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम क्या है? ठीक है, आपको बताना है कि जो सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम है वो क्या है। तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर तृतीयक, दूसरा है प्राथमिक, द्वितीयक, कृषि। तो देखिए फ्रेंड, जो सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम है वो आपका है तृतीयक। ठीक है, देखिए फ्रेंड, जो सेवा क्षेत्र का दूसरा नाम है वो आपका तृतीयक क्षेत्र है। ठीक है, अर्थव्यवस्था के तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में कौन जाना जाता है? पहला ऑप्शन है आपका बलवंत राय मेहता, दूसरा है डॉक्टर वर्गीज कुरियन, तीसरा है एम एस स्वामीनाथन और चौथा है नॉर्मन एडबर्ग। तो देखिए फ्रेंड, जो आपके श्वेत क्रांति के जनक हैं वो आपके कौन हैं? तो वो आपके हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन। और देखिए यहीं पर क्वेश्चन पिछले ईयर आपसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में हरित क्रांति की जनक पूछा था, जो कि आपके एम एस स्वामीनाथन जी हैं। ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या है? Option number B, doctor Verghese Kurien. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक सुरा सॉरी वन मिनट, ठीक है, चलिए फिर से क्वेश्चन देखते हैं। भारत में आर्थिक सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए जो उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान जब आर्थिक सुधार किया गया था तो उसमें प्रधानमंत्री कौन थे, आपको बताना है। पहला ऑप्शन है पीवी नरसिम्हा राव, दूसरा ऑप्शन है अटल बिहारी वाजपेयी, तीसरा ऑप्शन है डॉक्टर मनमोहन सिंह और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड, जब आपके आर्थिक सुधार हुई थी भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, तो उस दौरान कौन आपके प्रधानमंत्री थे? तो वो आपके उस समय फ्रेंड्स नर्स पीवी नरसिम्हा राव जी थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन है जो बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में इनमें से क्या राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है? आपको बताना है फ्रेंड्स कि भारत के संविधान में क्या है जो कि राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, नॉट वाले क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पुलिस, दूसरा है कानून और व्यवस्था, तीसरा ऑप्शन है जेल, चौथा है दंड प्रक्रिया संहिता। तो देखिए फ्रेंड्स, क्या राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है भारत के संविधान में, तो वो आपका है दंड प्रक्रिया संहिता, ठीक है, यही आपका सम्मिलित नहीं है। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है। यहाँ पर आपको फ्रेंड्स बताना है कि क्या चीज़ भारतीय संविधान की मुख्य व्यवस्था नहीं है। पहला ऑप्शन है यहाँ पर अर्थ संघीय सॉरी अर्धसंघीय संरचना, दूसरा ऑप्शन है प्रतिबद्ध न्यायतंत्र, और चौथा है शक्तियों का वितरण, और सॉरी तीसरा था ये, और चौथा ऑप्शन है लिखित संविधान और संविधान की सर्वोच्चता। तो देखिए फ्रेंड्स क्या नहीं है, तो यहाँ पर आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर आपका कि प्रतिबद्ध न्याय तंत्र, ठीक है, यही आपका सबसे करेक्ट है, यही नहीं है आपके भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता, ठीक है, बाकी सब हैं। तो यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला क्वेश्चन है निम्न में से क्या भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है, ठीक है, यानी कि आपका आ, क्या ऐसा क्या है जो कि भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है। पहला ऑप्शन है मौलिक अधिकार, दूसरा है मौलिक कर्तव्य, तीसरा है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका हो जाएगा राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत, ठीक है, यही आपके भारतीय नागरिकों को आर्थिक न्याय प्रदान करता है, क्या, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के आयोजन के लिए निर्देशित करता है। तो देखिए फ्रेंड्स आपसे पूछा गया है जो कि ग्राम पंचायत किसमें है, तो आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि आपके अनुच्छेद 40 में है, ठीक है। ऑप्शन में देख लीजिए क्या क्या दिया है। देखिए अनुच्छेद 38 दिया है, अनुच्छेद 40 दिया है, अनुच्छेद 44 और अनुच्छेद 46। तो यहाँ पर देखिए जो ग्राम पंचायत से संबंधित फ्रेंड्स होता है वो सभी आपके अनुच्छेद चालीस में होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकेंड जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार किसने रखा था, ठीक है। तो देखिए जो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार किसने रखा था, पहला ऑप्शन है बलवंत राय मेहता कमेटी, दूसरा ऑप्शन है अशोक मेहता कमेटी, तीसरा है रॉयल कमीशन, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर देखिए तो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स कि त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का विचार किसने रखा था, तो ये आपके हैं बलवंत राय मेहता कमेटी, ठीक है। यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन जो है फ्रेंड्स वो आपके कौन से हो जाएंगे यहाँ पर, तो वो आपके हो जाएंगे option number one is the right answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स हम लोग क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि बिजली का प्रवाह सर्किट में कब होता है, ठीक है, यानी कि जो बिजली का प्रवाह है वो सर्किट में कब होता है। पहला ऑप्शन है स्विच चालू होने पर, दूसरा स्विच बंद होने पर, तीसरा स्विच बंद या चालू होने पर, चौथा है इनमें से कोई वोल्टेज नहीं होता है। तो देखिए फ्रेंड जो बिजली का प्रवाह सर्किट होता है, ठीक है, उसमें कब होता है, तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका हो जाएगा स्विच बंद होने पर, जो बिजली का प्रवाह होता है सर्किट में होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? ठीक है, यानी कि जो आपका प्रतिरोध की एसआई इकाई होती है क्या है? पहला ऑप्शन है फैराडे, दूसरा है ओम और चौथा है वोल्ट और सॉरी तीसरा था वोल्ट और चौथा है एम्पियर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो प्रतिरोध का एसआई इकाई होता है, ठीक है, वो आपका होता है ओम। ठीक है, सही ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? बी। अगला क्वेश्चन है, नींबू का खट्टा स्वाद इनमें से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? आपको बताना है फ्रेंड्स कि जो नींबू का खट्टा स्वाद होता है वो किसकी उपस्थिति के कारण होता है। तो पहला ऑप्शन है साइट्रिक अम्ल, दूसरा है एसिटिक अम्ल, तीसरा है ऑक्सेलिक अम्ल, चौथा है फार्मिक अम्ल। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका क्या हो जाएगा? तो वो आपका हो जाएगा साइट्रिक अम्ल। ठीक है, साइट्रिक अम्ल के ही कारण नींबू का खट्टा स्वाद होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि कर्कट जनक रसायन से होता है। ठीक है, कर्कट जनक रसायन से होता है। पहला ऑप्शन है हृदय रोग, दूसरा है मधुमेह, तीसरा है कैंसर और चौथा है दमा यानी कि अस्थमा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी कि कैंसर। ठीक है, जो कर्कट जनक रसायन होता है वो आपका कैंसर होता है। और देखिए आज के लास्ट टॉप थर्टी क्वेश्चन में सबसे अंतिम क्वेश्चन है कि त्वचा के ऊपरी सतह क्या कहलाती है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड, जो त्वचा की सबसे ऊपरी सतह होती है वो क्या कहलाती है? पहला ऑप्शन है अंतश्चर्म यानी कि एंडोडर्मिस, दूसरा है अधिचर्म यानी कि एपिडर्मिस और सॉरी तीसरा है चर्म यानी कि डर्मिस और चौथा ऑप्शन है विशिष्ट चर्म यानी कि स्पेशियल डर्मिस। तो देखिए फ्रेंड, जो आपके त्वचा के ऊपरी सतह पूछा गया है, ठीक है, तो त्वचा की देखिए फ्रेंड जो ऊपरी सतह होती है वो आपकी अधिचर्म यानी कि एपिड सॉरी एपिड एपिडर्मिस कहलाता है। ठीक है, यहाँ पर सबसे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number second is the right. तो चलिए फ्रेंड, देखिए आज के हम लोग अपने prectice set 4 में टॉप थर्टी क्वेश्चन किए हैं जो कि आपके करंट अफेयर से भी कुछ रिलेटेड क्वेश्चन थे। और देखिए फ्रेंड्स, ये सब आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं जो कि आपकी 2021 के एग्जाम हुए थे। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड, जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग कर दीजिए। हमारे चैनल है at the rate learning with Alpana. और देखिए फ्रेंड्स, सभी लोग अपने दोस्तों में भी शेयर कर लिए, ठीक है, ताकि सभी लोगों को हेल्प मिल सके। हम लोग कंटिन्यू यहाँ पर अपने प्रैक्टिस सेट करते रहते हैं। ठीक है, और देखिए फ्रेंड, जो लोग यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं उसकी भी हम लोग तैयारी करेंगे। ठीक है, तो जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं कर दीजिए और सभी लोग जुड़े रहिए फ्रेंड्स, लाइक कमेंट्स करते रहिए। ठीक है, चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।